हेलो गाइस, तो आज की जो अपनी वीडियो होगी इसके अंदर हम अपनी विंडो को इंस्टॉल करेंगे। जो कल की वीडियो जो मैंने अपलोड करी थी उसमें मैंने आपको अपनी विंडो 10 की एक Bootable Pendrive रेडी करवाई थी। तो आज इसी के थ्रू ही हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे। अभी डेस्कटॉप ऑन है, इसको करेंगे ऑफ और इसके बाद इसको इसमें लगाएंगे और उसके बाद मैं आपको ये दिखाऊंगा कि आपको क्या-क्या चीज़ करनी होती है एक विंडो इंस्टॉल करने के लिए। बहुत ईजी होते हैं ये स्टेप, कोई हार्ड स्टेप नहीं होते हैं। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि battlefield 1 और battlefield 5 का जो गिव अवे था वो अभी भी है। किसी के पास भी ऐसा कंप्यूटर या ऐसा लैपटॉप है जिसके अंदर भाई वो गेम रन कर सकता है तो वो अपनी डिटेल मेरे को Instagram पे दे दे। और, अ, अगर उसके पास इस तरह का, अ, कंप्यूटर या लैपटॉप है कि भाई उस गेम को रन कर लेगा तो मैं उसको ओरिजिनल की, जो ओरिजिन की है, मैं उसको दे दूंगा ताकि वो अपने गेम को इंस्टॉल कर सके। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई कॉस्ट नहीं है, ये मेरी तरफ से गिव अवे है। तो अभी डेस्कटॉप को ऑफ करते हैं और इसको इसमें लगा के, आ, करते हैं इस वीडियो की शुरुआत और मैं आपको दिखाता हूँ कि विंडो इंस्टॉल किस तरीके से होती है।
अभी जैसे हमारा कंप्यूटर ऑफ है तो इसके अंदर जो हमने ये जो पेन ड्राइव रेडी कर रखी है इसको लगा देते हैं। आप एक चीज़ ध्यान रखना कि आपका है ना कंप्यूटर ऑफ में ही लगाना, मतलब अपने लैपटॉप हो या डेस्कटॉप हो जो भी आपके पास है, इसको है ना ऑफ करके ही इस पेन ड्राइव को लगाना। और डेस्कटॉप हो तो एक चीज़ ध्यान रखना कि डेस्कटॉप के आगे वाले हिस्से में नहीं लगाना। अगर ये, अ, जहाँ तक हो सके ना तो डेस्कटॉप के जो Motherboard, अ, वाले जो आपके यूएसबी पोर्ट होते हैं आप उन्हीं में लगाना, यानी कि पीछे की तरफ ही लगाना। तो इसको अभी मैं लगा देता हूँ इसमें और फिर इस, अ, अपने जो ये अपना जो डेस्कटॉप है कंप्यूटर है इसको करेंगे हम ऑन। इसको ऑन करने के बाद मैं आपको ये बताता हूँ कि आपको कहाँ जाना है। अभी आप जैसे पेन ड्राइव लगा दिए तो अभी हम इसको करते हैं ऑन।
तो जब आपका कंप्यूटर रीस्टार्ट हो रहा हो तो आपको ये डिलीट का बटन दबाते रखना है, ये डिलीट का बटन दबा के रखना है। इसको दबा के रखोगे तो आप अपने सीधे बायोस के अंदर आ जाओगे और इसी के थ्रू ही हम अपनी विंडो को करेंगे अभी इंस्टॉल। अब इधर आने के बाद आपको कहाँ जाना है, ये तो एडवांस मोड है, ये अपना इजी मोड है। एडवांस मोड में जाना है आपको, सेटिंग में जाना है। एक चीज़ का ध्यान रखना है कि ये जो थर्ड नंबर पे जो बूट लिखा हुआ है इस पे जैसे आप आओगे तो आपको इसके अंदर अपनी जो पेन ड्राइव है वो सेलेक्ट नहीं करनी है। आपको कहाँ जाना है, सेटिंग के अंदर ही जाओ, save on save and exit पे जाओ और आप एक चीज़ देखना कि बूट ओवरड्राइव है ना, आपको इस पे जाना है। अब देखो मेरी विंडो विंडोज़ XPG इस SSD में इंस्टॉल्ड है, लेकिन अभी देखो ये, ये, ये क्या दिखा रहा है, SanDisk ultra AMP partition 1।
कहने का मतलब है जो अभी हमने पेन ड्राइव इसमें लगाई है ना, इसके अंदर भी ये विंडो है। अब क्या करना है, जब आपको इंस्टॉल करनी है ना विंडो, अगर इंस्टॉल करनी है, मेरे में ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, लेकिन मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि इंस्टॉल कैसे करनी है। तो आपको बूट ओवर ड्राइव में, और देखो मेरा MSI का बोर्ड है, चाहे गीगाबाइट का बोर्ड हो, एजरॉक का बोर्ड हो, आसूस का बोर्ड हो, चाहे किसी का भी बोर्ड हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे कुछ भी हो, ये फंक्शन हर उसमें मिलेगा आपको। आपको सीधा इस पेन ड्राइव में जो आपने Bootable Pendrive रेडी करी है, आपको सीधा इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर वो कर दोगे क्लिक, आप आपका सिस्टम बूट होगा इस पेन ड्राइव के थ्रू। आपका जो सिस्टम होगा विंडोज़ में बूट होगा तो इस पेन ड्राइव के थ्रू। अब आप देख सकते हैं जैसे कि ये विंडो का आइकन आ गया है। अब इसको थोड़ी देर हो जाने देते हैं लोड। और अब देखो ये क्या कर रहा है, it looks like you started and upgrade and booted from installation media. If you want to continue with the upgrade, remove the media from your PC and click yes if you want to perform a clean installation. अब देखो ये बोल रहा है कि अगर आपको बिल्कुल साफ इंस्टॉलेशन चाहिए विंडो का, तो अपनी जो जो मेरी SSD में एप्लीकेशंस वगैरह है, जो हर चीज़ है, उसको मेरे को करना पड़ेगा डिलीट। अभी फ़िलहाल आपको मैं ये दिखा रहा हूँ कि इंस्टॉलेशन कैसे होती है, तो हम इसको कर देते हैं अभी नो, क्योंकि मैं अपनी वो चीज़ डिलीट नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे में तो ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, मेरे को तो आपको दिखाना है कि भाई इंस्टॉलेशन हो, होती कैसे है। तो मैं कर देता हूँ यहाँ पे नो। जैसे ही नो कर दिया, आपका ये, ये ब्लू ब्लू स्क्रीन आपके सामने आ गई है। इसके बाद देखो language to install English, United State, time and currency, time currency format. अब इसमें देखो ये डिफ़ॉल्ट में है, कीबोर्ड है आपका, कीबोर्ड आप इसमें इंडिया का ऑप्शन होता है या इंडिया का, अच्छा ठीक है, आप फिलहाल इसको डिफ़ॉल्ट में रहने दो। इसको आपको करना है नेक्स्ट। अब ये करना है रिपेयर योर कंप्यूटर, आपको तो इंस्टॉल करनी है, आप करोगे इंस्टॉल ना हो। अब ये सेटअप स्टार्टिंग हो गया आपका। इसके बाद देखो ये पूछ रहा है एक्टिवेट विंडो, आपके पास कोई की अगर है तो डाल देना, अगर आपने की को परचेज किया हुआ है तो डाल देना। अगर आपके पास कोई की नहीं है तो आपको सीधा क्लिक करना I don't have a key. आपने इस पर वो किया क्लिक। अब देखो ये इतने सारे इसमें वर्जन जो हमने Bootable Pendrive बनाई है उसमें इतने सारे वो है वर्जन। मैं रिकमेंड करूंगा कि आपको ये इंस्टॉल करनी है Windows 10 प्रो, ठीक है। अभी इस पर आपको करना है नेक्स्ट। जैसे ही आप नेक्स्ट कर दोगे तो इसकी जो टर्म एंड वो है आप इसको वो कर लेना। अब देखो upgrade, install window and key file setting and application. देखो अगर आप बिल्कुल नई विंडो इंस्टॉल कर रहे हो तो आपको कस्टम पे जाना है, इस पे जाना है, ताकि आपकी डिस्क दिखाए भाई आपने SSD लगा रखी है, आपको कहाँ इंस्टॉल करनी है, आपको वो, वो चीज़ इधर दिखेगी। अब देखो अब क्या हो रखा है, देखो ये रिजर्व है, मेरी ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है इसमें, तो मेरी इसमें इंस्टॉल्ड है 237 जो ये है जे जी बी जो है मेरी इसमें इंस्टॉल्ड है और इसी के छोटे मोटे पार्टीशन हो रखे हैं। ए, एक टी बी की मेरी हार्ड डिस्क है ये वाली, तो मेरी इसमें इंस्टॉल्ड है। अब देखो, आपको जहाँ पे भी इंस्टॉल करनी है, आपको जहाँ पे भी इंस्टॉल करनी है, आपको उस पर करना है क्लिक और सीधा कर देना नेक्स्ट पे क्लिक। जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो विंडो ये सेकंड स्टेप शुरू हो जाएगा, विंडो कॉपी होने लग जाएगी, इंस्टॉल होने लग जाएगी, हर चीज़ होने लग जाएगी। उसके बाद कुछ नहीं मांगेगा ये। इसके बाद जो जो ये चीज़ माँगता है कि भाई वाईफाई से कनेक्ट कर दो, फिर ये मांगेगा लैंग्वेज कौन सी, के कीबोर्ड की लैंग्वेज कौन सी सिलेक्ट करनी है, आपको इंग्लिश इंग्लिश इंडिया की सिलेक्ट करनी है, तो ये इस तरह की चीज़ मांगेगा। और जो भी चीज़ ये अलग मांगे उसको नोट नाउ नोट नाउ कर दो कि भाई एडवांस सेटअप हमें अभी नहीं चाहिए, इस तरह का कर दो। तो उस तरीके से आपकी इसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप S S D S S D में अगर इंस्टॉल कर रहे हो तो ज़्यादा से ज़्यादा हाफ एन आवर में आपका टोटल इंस्टॉलेशन हो जाएगा। मैं अभी इसको नेक्स्ट नहीं कर सकता क्योंकि मेरा ऑलरेडी इसमें इंस्टॉल्ड है और विंडो इंस्टॉल्ड है। अगर मैं ये चीज़ करूँगा तो ये मेरा सारा सिस्टम ख़राब हो जाएगा क्योंकि ये ऑलरेडी मेरे इसमें इंस्टॉल्ड है। क्योंकि इंस्टॉल करने के लिए मेरे को एक बार ये ये आपकी जो मेरी एस एस डी है उसको उसको फॉर्मेट करना पड़ेगा। तो तो यही था आज की वीडियो में। और मैंने जैसे कि आपको बताया था कि battlefield 1 और 5 का गिव अवे चल रहा है, तो जिसका भी कंप्यूटर, गेमिंग कंप्यूटर जिसके पास भी है तो वो मेरे को Instagram पे, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा उसका Instagram का, वहाँ मैसेज कर दे तो मैं उसको उसकी ओरिजिनल की जो होती है कॉपी मैं उसको दे दूंगा। तो यही था, जैसे ही नेक्स्ट कर दोगे विंडो कॉपी होनी शुरू हो जाएगी, इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी। फिर दो तीन स्टेप्स आगे आते हैं कि भाई आपको कौन सा कीबोर्ड की लैंग्वेज करनी है सेलेक्ट, तो वो आप कर लोगे, उसमें कोई लंबी चौड़ी बात है नहीं। तो इस तरीके से आपकी विंडो इंस्टॉल होगी। एक चीज़ ध्यान रखना कि मैंने डिलीट का बटन दबाया था शुरुआत में इसमें आने के लिए, तो किसी किसी लैपटॉप में एफ इलेवन भी होता है, एफ ट्वेल्व भी होता है, तो वो अपने सिस्टम के हिसाब से, अपने मॉडल के हिसाब से आप लोग देख लेना। फॉर्मेट यही है, ऐसे ही होता है। नेक्स्ट कर दोगे इंस्टॉल होनी शुरू हो जाएगी, छोटे मोटे इंस्ट्रक्शन आएंगे आगे जाके, उनको थोड़ा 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 जो आपको करना है वाईफाई से कनेक्ट तो कर लेना, जो चीज़ आपको इग्नोर करनी है उस पर नोट नाउ कर देना और आपकी विंडो इंस्टॉल होकर आप सीधा डेस्कटॉप पे आ जाओगे। बहुत ईजी सा है ये स्टेप, कोई ज़्यादा रॉकेट साइंस इसमें है नहीं। तो अभी मैं जो ये सिस्टम है आपका ना, इसको एग्जिट करता हूँ। मेरे को तो आपको बस ये दिखाना था कि ये होता कैसे है। अभी फ़िलहाल मैं इसको एग्जिट करता हूँ। अगर मेरे किसी दोस्त का कभी विंडो इंस्टॉलेशन होगा तो मैं ये आगे के स्टेप भी ले आऊँगा। वैसे इंटरनेट पे देख लेना, आपको अगर आगे के स्टेप देखना है तो मिल जाएंगे, ऐसा कुछ होता नहीं है इसमें आगे के उसमें। तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को लाइक करो, शेयर करो और जो भी रेड बटन आएगा उस पर क्लिक कर देना। इससे मेरे चैनल को अच्छा सपोर्ट मिलता है। Thank you so much.